हाज इसर सुबह स्टार्ट की थी पेंटिंग वह अभी फिनिसिंग हो रही है और इतना हमने अलग-अलग पार्ट चिपकाने का चालू कर दिया है काफी कुछ चिपक गए है अब साइब आओ में लास्ट फिनिसिंग चल रही है कोशिस पुरी है आज ही फाइनल लगाने की क्योंकि पांच बजए नो इंट्री लग जाता है तो उससे पहले पहले हमको ट्रक में लेके इसको लेके जाना पड़े की प्रेंटिंग लगभग नो फिट की प्रेंटिंग हो जाएगी है फ्रेमिंग की बाद वैसे छे बाए तो फाइनल चिपका ही रहे हम लोग काफी पाट चिपका दिये हैं अभी कुछ नग निकल गए है ठोकने करने में हतोड़ी से और यहीं फ्रेमिंग का फाइनल चल रहा है इसकी फिनिसीं चल रही है कम सब्सक्रीं अभी भी लगा आकट चार-पाच घंटे का काम हैं बहुत बड़ी फ्रेम है तो इसके जैसे कहीं कुछ रह जाता है कोने रह जाते हैं तो उसको हम लोग फाइनल कर रहे हैं यह फाइनल होने के बाद इसमें कलर होगा और फिर बाद में इसका बॉक्स लगेगा पेंटिंग में यह बॉक्स इस तरह से कि कि कोशिस हमारी पूरी है कि आज दिन में साम तक लग जाए अब देखते हैं बाबा कि क्या अच्छा और आगे जैसे ही फाइनल पूरी होती है फ्रेम होती है फिक्स होगी तो मैं अगला वीडियो और बनुगा क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप लोग के जो भी पेंटिंग लवर है या जो पेंटिंग को पसंद करते हैं उनको पता चले कि किस तरह से पेंटिंग बनती है कि कितना टाइम लगता है कितनी मुश्किले आती है तो दोस्तों अगले वीडियो में बताता हूं मैं पेंटिंग फीट पूरी होने के बाद मैं कैसी लग रही है और फिर फिट करने के बाद धिनों ने बनवाई है उनका विभी में आपको बता हूं और मेरा चैनल सही लग क्सोरी अधियुड़ धियुड़ से दिला कि 90 वाल झाले कि पाले कि अखुड़ कि रचाए कि और दूरे कि दो तूरे कि लिग रचे लिड़ाई है